अगली खबर Hapur से है, जहाँ मोदी नगर रोड पर एक रेस्टोरेंट पर पहुँचे केशव नगर के चौकी प्रभारी नसीम अहमद ने कर्मचारियों को थप्पड़ जड़ दिया। पूरा मामला रेस्टोरेंट में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गया, जिसके बाद मामले का Video अब सोशल मीडिया पर Viral हो रहा है। वहीं Video Viral होने के बाद पुलिस को ही, पुलिस की ही किरकिरी होते देख एसपी ने दरोगा को निलंबित कर दिया। Viral Video में देखा जा सकता है कि केशव नगर के चौकी प्रभारी नसीम अहमद एक पिज्जा रेस्टोरेंट में जाते हैं। वहाँ वो पर्दे हटाने की बात करते हुए कर्मचारियों के साथ गाली गलौज करते हुए थप्पड़ बरसाना शुरू कर देते हैं। वहीं दरोगा की 11 और 18 जनवरी की भी घटनाएँ Viral हो रही हैं, जिसमें दरोगा पैर में गोली मारने की धमकी देते नजर आ रहे हैं। रेस्टोरेंट में लगे सीसीटीवी कैमरे में दरोगा की ये हरकत कैद हो जाती है। वहीं पीड़ित ने दरोगा पर वसूली करने का भी आरोप लगाया है। एसपी अभिषेक वर्मा ने बताया कि Viral Video के आधार पर दारोगा को निलंबित कर दिया गया है और विभागीय जांच के आदेश दिए गए हैं। वहीं अनूपपुर में कलेक्टर आशीष वशिष्ठ ने नगरपालिका क्षेत्र के अनूपपुर के सामतपुर तालाब के सौंदर्यीकरण के काम का जायजा लिया और 31 मार्च तक काम को पूरा करने का दिशा निर्देश दिया। साथ ही उन्होंने नगरपालिका अनूपपुर के इंजीनियर को समय सीमा में कार्य की पूर्णता के लिए मॉनिटरिंग सुनिश्चित करने के निर्देश दिए। वहीं कानपुर देहात के सिकंदरा थाना क्षेत्र के रसधान गाँव के पास युवक की हथौड़ी से पीट पीट कर निर्मम हत्या कर दी गई। हत्या करने के बाद आरोपी मौके से फरार हो गए। वहीं हत्या की सूचना पर पहुँची पुलिस के आला अधिकारियों ने फॉरेंसिक टीम के साथ जगह का मुआयना किया और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। फिलहाल पुलिस आरोपी की तलाश में जुट गई है।
ये चाट बेचने जाता फेरी में। ये मदनपुर गया था। मदनपुर हाँ, ये कल गए थे एक बजे दिन में, और शाम को सात बजे लौट आते हैं, सात पौने सात पौने सात पे। जब नहीं आए सात सब पौने सात तो हमने हो सकता है कि अब आठ बजे तक आ जाए। जब तक आठ बजे बज गया तो नहीं आई ये, तो चिंता हुई ज़्यादा हमको। फिर हमने बहाना सोचा कोई बहाना कोई ढूंढे तो देखे आए मदन मदनपुर में। तो फिर साढ़े आठ बजे करीब हम जो है गए मदनपुर तक देखने, देखो दुकाने गए, लड़के गए भतीजे, वहाँ मिले मिलाए नहीं, पता लगा कि मदनपुर में पाँच बजे चाट बेच रही थी ये। तो वापसी मदनपुर से रसदान आ रही थी ये, और वा, वापसी में जो है आधी दूर से ज़्यादा निकल आए शीतला मंदिर के, के पास ही लगभग, वहाँ पे ये घटना हो गई। ये चाट बेचने जाता फेरी में, ये मदनपुर गया था। मदनपुर हाँ, ये कल गए।
वहीं बुलंदशहर के कस्बा पहासू में महिलाओं और पुरुषों ने प्रभात फेरी निकाली। नगर में सुबह पाँच बजे से सात बजे तक रोज प्रभात फेरी निकाली जा रही है। वहीं सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए प्रभात फेरी निकलते समय इंस्पेक्टर राजेंद्र सिंह और कांस्टेबल सतवीर सिंह भी सुरक्षा की ज़िम्मेदारी संभालते हुए वहाँ मौजूद रहते हैं।